हेलो एंड नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक नए वीडियो में। प्यारे दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग रिजल्ट से जुड़ी अपडेट जानेंगे। जी हाँ, पार्ट टू और पार्ट थ्री वाले बच्चे अब काफ़ी महीनों से इंतजार कर रहे हैं अपने रिजल्ट का, तो वो इंतजार की घड़ी खत्म हो चुकी है। आज के इस वीडियो में सारा कुछ मैं प्रूफ के साथ आप सभी के सामने प्रस्तुत करने वाला हूँ, तो बने रहोगे अंत तक हमारे साथ। और प्यारे दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता होना चाहिए कि पार्ट टू, जी हाँ, पार्ट टू का जब एग्ज़ाम लिया जा रहा था विश्वविद्यालय प्रशासन के द्वारा, तो उस समय बाकी विश्वविद्यालय बंद था। क्यों बंद था? क्योंकि कोरोना जो है उस समय काफ़ी मात्रा में बढ़ रहा था, ठीक है। और बहुत सारे छात्रों का ये भी कमेंट आ रहा था एग्ज़ाम इस बार नहीं लिया जाएगा क्योंकि कोरोना बढ़ रहा है। परंतु परंतु यहाँ पे बात ये हो रही है कि bnmu जो है कोरोना को नज़रअंदाज करते हुए आप लोगों का एग्ज़ाम उनके द्वारा करवाया गया। और आप लोग ये भी काफ़ी ज़्यादा उत्सुक थे कि जब कोरोना काल में हम लोगों का एग्ज़ाम लिया जा रहा है तो रिजल्ट जो है अतिशीघ्र प्रकाशित किया जाएगा, ठीक है, रिजल्ट अतिशीघ्र प्रकाशित किया जाएगा। और बहुत सारी तिथि भी जो है आपके परीक्षा नियंत्रक, जी आपके जो परीक्षा नियंत्रक हैं उनके द्वारा जो है बहुत सारी तिथि बताई गई है कि जैसे कि चार अप्रैल, जी हाँ, चार अप्रैल को हम रिजल्ट प्रकाशित कर देंगे पार्ट टू का, और दस अप्रैल तक जो है पार्ट थ्री का रिजल्ट प्रकाशित कर देंगे। तो आप लोगों में और भी उत्सुकता जग चुकी थी कि अरे हम लोगों का रिजल्ट जो है चार अप्रैल तक आ जाएगा। और आप लोगों ने काफ़ी ज़्यादा काफ़ी मात्रा में जो है ऑफिशियल वेबसाइट भी चेक किया, परंतु आप लोगों को वहाँ पे कुछ भी रिजल्ट से जुड़ी अपडेट देखने को नहीं मिला। और इसके साथ ही साथ आप लोगों ने एक पेपर कटिंग भी देखा होगा, मैं वो पेपर कटिंग भी दिखा देता हूँ। इसके बाद रिजल्ट से जुड़ी सारी जानकारी प्राप्त करते हैं हम लोग, ठीक है। तो प्यारे दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता होना चाहिए, जैसा कि इस पेपर कटिंग में कहा गया था कि पार्ट टू का रिजल्ट पंद्रह को, जी हाँ, आप लोगों ने पंद्रह अप्रैल को जो है ऑफिशियल वेबसाइट पर चेक किया और आपको अपना रिजल्ट देखने को नहीं मिला। इस पेपर में दिया गया है कि bnmu के स्नातक पार्ट टू दो हज़ार इक्कीस का रिजल्ट जो है पंद्रह अप्रैल को प्रकाशित होने की संभावना है। वहीं परीक्षा नियंत्रक doctor doctor R P Rajesh sir ने बताया कि पंद्रह अप्रैल को पार्ट टू और पच्चीस अप्रैल को जो है पार्ट थ्री की परीक्षा रिजल्ट प्रकाशित होगी, परंतु ऐसा कुछ भी देखने को नहीं मिला आप सभी को। और आप लोगों काफ़ी ज़्यादा हताश भी हैं, परंतु हताश होने की बात नहीं है दोस्तों, ठीक है। बाकी विश्वविद्यालय की तुलना करें हम bnmu से, तो बाकी विश्वविद्यालय की बात करें, खास करके हम बात कर ले lnmu यानी कि ललित नारायण यानी ललित नारायण विश्वविद्यालय दरभंगा की, तो वहाँ पे जो है आ, उन वहाँ पे जो है पार्ट टू का एग्ज़ाम भी ले लिया गया और परंतु अभी तक रिजल्ट प्रकाशित नहीं किया गया है। तो बाकी विश्वविद्यालय की तुलना में आपका भी विश्वविद्यालय जो है मिला जुला के ठीक ही चल रहा है, ठीक है। पटरी पर जो है सत्र को लाने का काम किया जा रहा है आपके विश्वविद्यालय प्रशासन का। तो अब रिजल्ट की बात हम लोग करते हैं, फाइनली घुमा फिरा की बात हम नहीं करते हैं। सर्वप्रथम हम बात करेंगे पार्ट टू से रिजल्ट से संबंधित सारी जानकारियाँ, इसके बाद पार्ट थ्री के रिजल्ट की जानकारियाँ हम लोग प्राप्त करने वाले हैं। एक बार फिर से बता दूं दोस्तों, आप हमारे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि यहाँ पर आपको सारे न्यूज़, जी हाँ, सारे न्यूज़ हंड्रेड परसेंट जो है प्रूफ के साथ दिखाया जाता है। और, और साथ ही साथ आपको यहाँ पर हमेशा अपडेट करने का भी काम किया जाता है। और आप लोग को जो भी कमेंट करते हो आपके कमेंट का जवाब भी दिया जाता है। तो सब्सक्राइब करना अति आवश्यक है। और ख़ास करके आज का वीडियो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि आपके सारे कन्फ्यूजन एक ही वीडियो में क्लियर होने वाले हैं, ठीक है।
जैसा कि प्यारे दोस्तों, आपके परीक्षा नियंत्रक से जब बातें हुई तो बातचीत के दौरान उन्होंने क्लियरली बताया, जी हाँ, उन्होंने क्लियरली बताया, साफ साफ बताया कि इस बार फाइनली तिथि क्या है आपके रिजल्ट का और आप अपना रिजल्ट कितने बजे से देख पाओगे और कब कैसे देख पाओगे, ये जानकारी। जैसा कि इस पेपर कटिंग में देख लीजिए, ये आज का पेपर कटिंग है, ठीक है। इसके बाद हम लोग ऑफिशियल वेबसाइट पर चलेंगे, वीडियो स्किप मत करना, पहले बात को समझ लीजिए। 25 अप्रैल से 27 मई तक जो है ऑनलाइन आवेदन, ये ऑनलाइन आवेदन की बात की जा रही है, ठीक है। जून है प्रवेश परीक्षा की संभावित तिथि। स्नातक पार्ट थर्ड की हम बात कर रहे हैं, फिर पार्ट टू की बात करेंगे। स्नातक पार्ट थर्ड का रिजल्ट जारी नहीं होने से बीएड प्रवेश परीक्षा का फॉर्म भरने से वंचित हैं हो सकते हैं bnmu के पच्चीस हज़ार छात्र छात्राएँ, समझ रहे हो आप। और यहाँ पे बात कर ले हम लोग, बीएन मंडल विश्वविद्यालय प्रशासन की उदासीनता का खामियाजा यहाँ के छात्र छात्राओं को भुगतना पड़ सकता है। सत्र विलंब के लिए चर्चित है bnmu। वहीं स्नातक पार्ट थ्री सत्र 2018 से 21 की परीक्षा खत्म होने के लगभग चार माह बाद भी रिजल्ट जारी नहीं हो पाया है, जिसके कारण संयुक्त बीएड प्रवेश परीक्षा 2022 के लिए आवेदन करने से वंचित रहना पड़ सकता है पार्ट थर्ड वाले बच्चे को। और बीएड प्रवेश परीक्षा के लिए 25 अप्रैल से जो है 27 मई तक ऑनलाइन आवेदन किया जाएगा। छात्रों को ऑनलाइन आवेदन करते समय स्नातक उत्तीर्ण होना अनिवार्य है, ठीक है। आवेदन के दौरान अंकपत्र प्रमाण पत्र संख्या भी आवेदन फॉर्म भरने में पड़ता लग यानी कि भरना पड़ता है। तो इस हिसाब से बात करें तो यदि आप लोगों का रिजल्ट, यदि आप लोग अपना रिजल्ट जो है 25 अप्रैल से पहले नहीं देख पाए तो आपका क्या होगा। पैंतीस हज़ार पार्ट थर्ड की परीक्षा में हुए थे शामिल, ठीक है। और परीक्षा में लगभग पच्चीस हज़ार छात्र छात्रा शामिल हुए थे। परीक्षा समाप्त होने के बाद उत्तर पुस्तक का मूल्यांकन कार्य भी पूर्ण हो चुका है। आप लोगों का जो कॉपी जांच की प्रक्रिया थी वो पूर्ण हो चुकी है, परंतु यहाँ रिजल्ट की बात की जा रही है। बताया जाए कि फरवरी माह में ही उत्तर पुस्तिका का कार्य संपन्न हो गया था। इसके बाद भी अब तक रिजल्ट नहीं जारी किया गया। परीक्षा नियंत्रक आरपी राजेश सर ने बताया कि स्नातक पार्ट थर्ड का रिजल्ट जो है लगभग तैयार हो चुका है। अगले सप्ताह में रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा, अगले सप्ताह में। जी हाँ, इधर छात्रों का कहना है कि आवेदन की तिथि जैसे जैसे नज़दीक आता है वेबसाइट पर धीमी हो जाती है, ऐसे में वे लोग आवेदन करने से वंचित हो सकते हैं, ठीक है। और 25 अप्रैल से 27 मई तक आवेदन की तिथि है, ठीक है। अब बात करते हैं फाइनली हम लोग रिजल्ट। जब आपके परीक्षा नियंत्रक से बातचीत हुई तो उन्होंने बताया कि bnmu स्नातक सत्र 2019 से 22 द्वितीय खंड का परीक्षा परिणाम आज जारी होने की संभावना थी, यानी कि कल 15 अप्रैल को जारी होने की संभावना थी, लेकिन किसी कारणवश आज जारी यानी कि 15 अप्रैल को जारी नहीं होगा। 20 अप्रैल 2022 तक में परीक्षा परिणाम घोषित होगा। जी हाँ दोस्तों, पार्ट टू का परीक्षा परिणाम जो है 20 अप्रैल तक घोषित होना है और जैसे ही घोषित होगा इस चैनल के माध्यम से मैं लाइव आपको रिजल्ट दिखाने का काम करूंगा, ठीक है। और bnmu स्नातक सत्र 2018 से इक्कीस तृतीय खंड का परीक्षा परिणाम जो है 30 अप्रैल तक जो है परीक्षा परिणाम घोषित होगा। आपके परीक्षा नियंत्रक आर पी राजेश सर बताते हैं, ठीक है। और ये फाइनली तिथि है, ये फाइनली तिथि है, इसमें कोई बदलाव नहीं होने की संभावना है दोस्तों, ठीक है। और जैसे ही रिजल्ट से जुड़ी और भी अपडेट आती है मैं हमेशा की तरह आपको अपडेट करने का काम करता हूं और वही न्यूज़ लाता हूं जो हंड्रेड परसेंट सत्य हो, ठीक है। और आपके मन में किसी तरह के सवाल चल रहे हैं मुझे कमेंट करके बताओ, आपके सवाल के जवाब मिलेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, bye bye, take care, जय हिंद दोस्तों।